क्या आप किसी भी सब्जेक्ट में 100% स्कोर कर सकते हैं? यकीन मानिए, अगर कोई भी 100% स्कोर कर सकता है, तो आप भी कर सकते हैं और मैं भी कर सकता हूँ. क्या कंडिशन है उसके लिए? क्या जरूरत है? सिर्फ दो चीजों की जरूरत है, कि एक तो हमें proper strategy पता होनी चाहिए, कि किस तरह से हमने आगे बढ़ना है, और दूसरा हमें उसको honestly और strictly follow करना होगा. दोनों अगर हम लोग proper way में करेंगे, सही strategy हो और सही उसका follow up हो, सही implementation हो, तो यकीन मानिए, आपके 100% marks काफी आसानी से मिल जाएंगे आपको, कोई भी नहीं रोप पाएगा. पिछले 16 साल से हम लोग इसी education line में है, thousands students को हम लोगों ने teach किया है, different different level के students हमारे पास आते हैं, उनके experience के according ही, उनको पढ़ाते हुए ही, और किस तरह से paper बनता है, क्या pattern है उसका, किस type के questions important है, कौन से chapter important है, इसकी knowledge को ही, इसके experience को ही हम आप लोगों के साथ share करेंगे, तो इस वीडियो को end तक देखिएगा, काफी important वीडियो है, और अपने friends के साथ भी share कीजिएगा, कि उनको भी इससे benefit हो सके, तो आज हम topic लेंगे, 9th mathematics में, किस तरह से आप 100% score कर सकते हैं, तो शुरुआत करते है सबसे पहले कि किस तरह की book से हम को study करनी चाहिए, कौन से topic easy है, कौन से topic important है, किस type के questions exam में आते हैं, तो सबसे पहले हम बात करते हैं books की market में NCRT की दो books available हैं, एक तो जो basic NCRT है, जो हम सभी के पास available रहती है, वो आप लोगों ने लेनी हैं, और साथ में 9th की ही mathematics examplar problems के नाम से book आती है, वो आप लोगों ने लेनी हैं, यह दोनों ही NCRT के through books हैं, आप लोगों ने यह दोनों ही book से पहले सारे questions attempt करने हैं, solutions and exercise के questions, इसके बाद आप लोगों के पास जो भी reference book available है, यहाँ पे हम लोग इस वीडियो में reference book का नाम नहीं ले सकते, तो जो भी आपके पास available है, या आपको किसी भी institute से notes वगेरा available है, आपको teacher से notes मिलते हैं, school से assignment notes मिलते हैं, तो भी काफी होंगे, तो उससे आप काफी अच्छ topic है, वो important है, और कौन से topic जो है, वो easy है, तो देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे scoring chapters की, कि कौन-कौन से chapter काफी scoring है, scoring का मतलब हम लोगों ने यहाँ पे वो chapter लिये हैं, जिनके maximum questions पेपर में आते हैं, और जिनकी weightage ज्यादा है, तो इसमें, आप chapter 1, number system, chapter 2, polynomials, chapter 6, chapter 7, chapter 8, 9, chapter 13, chapter 14, इस तरह के जो chapter है, वो काफी scoring है, और जो काफी easy chapter है, easy chapter का meaning हम लोग यहाँ पे यह बताते हैं, कि जिस chapter को करने में, एक बार में ही आपको 80-90% chapter समझ में आ जाए, और दूसरी बार करने पर 100% समझ में आ जाए, वो काफी easy chapter होगा, उसमें, chapter 3, coordinate geometry, chapter 4, linear equations in two variables, chapter 5, chapter 11, construction, hero's formula, chapter 14, statistics, chapter 15, probability, यह वो chapter हैं, जो काफी easy है, अब इन बुक से किस तरह से पढ़ा जाए, वो बात करते हैं, आपको किसी भी chapter में, जो starting में given है, जिस तरह से explain किया हुआ है, हर एक topic को, concept को समझाया गया है, उसको आपने अच्छी तरह से पढ़ना है, क्योंकि अगर आपने इसको काफी अच्छी तरह से पढ़ा, तो वो पूरा जो topic है, concept है, आपको समझ में आ जाएगा, उसके बाद आप लोग उन्हें, example जो हैं, वो करने हैं, after that आपको exercise पर आना है, तो आप directly exercise पर नहीं आएंगे, आप सबसे पहले अपने concept को strong करेंगे, फिर आप example करेंगे, फिर आप exercise करेंगे, सबसे पहले फिर आप NCRT complete करेंगे, NCRT का chapter complete होने के बाद, आप वही chapter, exemplar book से complete करेंगे, और फिर आपके पास जो भी reference book है, उससे आप वो chapter कर सकते हैं, तो इस तरह से, आपके basic भी तयार हो गया, concept भी strong हो गये, formula आपको याद हो गए, आपने example भी कर लिए, exercise भी कर लिए, और extra question भी कर लिए, तो आपका chapter पूरा तयार हो जाता है, examination के लिए, फिर आप उस chapter का test बनवा सकते हैं, कि जिससे आपको समझ में आ सके हैं, कि chapter में, जो भी question given है, उसको आप अच्छी तरह से examination में attempt कर पा रहे हो और आपको पूरे marks मिल रहे हैं और नहीं मिल रहे हैं, अगर आपको फिर भी कहीं दिक्कत आती है, तो वापिस से concept दुबारा से पढ़ सकते हैं, उन्ही questions को दुबारा से भी कर सकते हैं, books और chapters के बाद, आईए चर्चा करते हैं, time table के बारे में, कि किस तरह से time table बनाया जा कि किस तरह से time table बनाना है, कितने बज़े उठना है, कब breakfast करना है, कब maths करनी है, कब science करनी है, यहाँ पे हम आप लोगों को इस तरह से strictly time table नहीं बताने वाले, हम आप लोगों से सिर्फ यही कहेंगे, कि जो time table आप लोग बना रहे हैं, उसमें mathematics को daily के लिए आप बनाएंगे कि daily ही आप लोगोंने mathematics करनी ही करनी है, और मैं आप लोगों को ये भी नहीं कहने वाला है, कि आप लोग उसके 2-2-3-3-4-4 घंटे आप maths को दीजिए, नहीं, आप उसको timing के according नहीं, कि one hour या two hours, आप उसको topic के according दीजिए, कि आज मुझे ये topic करना है, आपको पता है कि कितन इसको थोड़ा सा topic कम भी कर सकते हैं, syllabus के according आप लोगों को maths करनी है, topic के according आप लोगों को daily maths करनी है, timing के according आप लोगों को maths नहीं करनी है, सबसे easy method जो हम अपने students को बताते हैं, वो बताते हैं कि आप daily के 10 questions कीजिए, maths के, 10 questions आप exercise के कर सकते हैं, example के कर सकते हैं, reference book के कर सकते ह कहीं से भी आप 10 questions कर सकते हैं और उसी को आप आगे बढ़ाते जाएंगे जैसे माली जै आपने chapter 1 लिया तो chapter 1 के starting के आपने 10 questions कर लिए example वाले फिर exercise के फिर next exercise वाले फिर उसके बाद example के फिर exercise के इस तरह से आप 4 या 5 दिन में पूरा chapter 1 complete कर सकते हैं फिर आप दूसरी book से भी क कर सकते हैं तो इस तरह से अगर आप देखेंगे तो 10 questions per day के हिसाब से भी पूरे साल में कितने thousands questions बन सकते हैं 3650 questions तो आप समझ सकते हैं कि आपके पास जो books available है वो 2-2-3-3 times हो जाएंगी लेकिन उसके लिए burden कितना आया daily के ही आप शायद 20-30 minutes में ही आप इतना कुछ syllabus cover कर सकते हैं तो याद रखिए कि आप अगर daily करते हैं धीरे धीरे ही करते हैं उसमें कोई issue नहीं है लेकिन अगर आप daily करते हैं उसको routine में शामिल करते हैं तो आप लोगों के लिए maths समझना, maths को concept clear करना, question को attempt करना ये सारा का काफी आप लोगों के लिए easy हो जाएगा, maths के नाम से अधिकांश लोगों को डर लगता है, उनके पसीने छूट जाते हैं, एक phobia बना हुआ है maths उनके लिए, ऐसे लोगों को maths करने में काफी problem आती है, ऐसी students भी हैं तो उनको काफी डर रहता है, तो अगर हम ये बोलें कि त इसली classes हैं, उनमें maths का कोई भी result रहा हो, उसमें आप improvement नहीं कर सकते, आप future के बारे में ज्यादा सोचेंगे, तब भी आप इतना improvement नहीं कर पाएंगे, improvement कब होगा, जब आप present में कुछ करेंगे, तो पिछला और जो next वाला है, उसमें ज्यादा कुछ ना सोचते हुए, और मैं आज maths को अच्छे तरह से करूँगा, तो धीरे-धीरे maths मेरे लिए easy बन जाएगा, और जो future में मेरी maths है, वो भी काफी strong बन जाएगी, क्योंकि मैंने आज present में उसके लिए काफी महनत की है, तो सबसे पहला काम आपको तनाव रहित माहोल में अपनी study करनी पड़ेग तनाव रहित माहोल में एक तो बच्चे का जो mindset है, वो मैंने आपको बताया, दूसरा ये है, जो family का environment है, वो भी कि कई बार क्या होता है, कि आपके पास एक ऐसा timing होता है, जब आपके पास पूरे family में काफी member घर पे ही रहते हैं, और कुछ ऐसा time रहता है, जब उन में से का time पे अपने एक schedule बनाते हैं, और किस time पे अपने आपको tension free रखते हुए, अपनी maths की study करते हैं, तो सबसे पहला काम आपका तनाव रहित पढ़ाई करनी होगी, कि जिसमें आपको कोई भी tension ना रहे, उसके लिए बहुत सारे तरीके हैं, कि आप पहले deep breath exercise कर सकते हैं, योगा meditation वगरा ये भी कर सकते हैं, वो एक बात की बात है, लेकिन सबसे पहले जो important है, वो आपका mindset है, कि आप उसे पिछली सारी बाते हाटा दीजिए, next future की सारी बाते के बारे में सोचना बंद करजिए, सिर्फ present में रहिए, कि आज अगर मेरा अच्छा होगा, आज अगर मैं math way focus करूँगा, मैं ज्यादा time दूँगा, मैं ज्यादा question करूँगा, तो मेरे chances हैं, कि मेरा future में जो match होगा, वो काफी strong होगा, इसको आप match में एक probability के through भी कर सकते हैं, कि आज अगर हम ज्यादा से ज्यादा question attempt कर रहे हैं, ज्यादा मेहनत कर रहे हैं, तो हमारा जो result होगा, वो CB room में TV लगा रहता है, तो उसी में जाते ही हमारा वो TV देखने का ही मन करता है, लेकिन अगर आपकी study table कहीं भी लगी हुई है, आप वहाँ पर जाके बैठते हैं, तो automatic आपका मन भी उसी time पढ़ने का ही करता है, फिर आपके पास यह है कि आप math में क्या शुरू करें, तो यह आपकी मर्जी होती है, कोई बोलता है कि आप उसको easy chapter से शुरू करें, कोई बोलता है difficult chapter से शुरू करें, लेकिन हम लोगों ने आप लोगों को यह बताया है, कि आपको 10-15 questions करने हैं, तो आप routine wise अगर करने हैं, chapter 1-15 तक के, तो आप routine wise करते रहे हैं, जो chapter school में चल रहे ह आप इसको करते रहे हैं, जब आपके पास doubt आता है, उसी time आप अपने doubt को discuss कर लीजे, अपने teachers के साथ, जो भी आपके पास guide अविलेबल है, आप उससे भी अपना, जो भी doubt है वो clear कर सकते हैं, आप अपने आपको update रख सकते हैं, news labels और new pattern के लिए, क्योंकि हर साल, यह साल, हर दो साल में, CBSE अपना एक pattern change करता है, examination का, पहले उसने case study डाली, फिर उसने MCQ के questions यादा किये, last year, covid की वज़ा से, उन्होंने 30% syllabus reduce किया, तो अगर ऐसी condition आज भी बनती है, अगर आपकी online classes हैं, तो हो सकता है, 30% syllabus reduce हो, लेकिन यह एक future की बात है, तो 30% syllabus reduce होने पर, आपको syllabus करना चाहिए, या नहीं करना चाहिए, इस पर हम लोगों ने एक वीडियो बनाई है, जिसका link आप लोगों को, description box में मिल जाएगा, आई बटन पे भी आप लोग देख सकते हैं, तो हमारे according यह था, कि 30% syllabus अगर reduce होआ है, तो भी आपको syllabus करना चाहिए, क्योंकि आपका जो base है, वो strong बना रहे, क्योंकि आप लोगों ने देखा है, लास्ट टाइम भी आप लोगों का जो online classes हुई है, exam भी online हुए, किसी state में तो exam ही नहीं हुए, वैसे ही बच्चों को promote किया है, तो उसमें भी अगर आप इस class में 30% syllabus reduce करवा देते हैं, तो 10th class में यह देखे, आपक 20% syllabus reduce करा देंगे, तो 10th के लिए जो आपका base बनेगा, वो कितना week बनेगा, तो जो अगर आपके पास proper time है, तो जो अगर deleted होता है syllabus, तो भी आप उस syllabus को एक बार तो complete कीजिए, और फिर आप अपने आपको update रखिए, कि किस तरह से हमें new syllabus और new pattern के according एक तयारी करनी है, mathematics में जीत उसी की होती है, जिसके concept काफी strong होते हैं, क्योंकि questions की कोई limit नहीं है, कि questions किस book से आएगा, mathematics में एक digit change करनी होती है, और एक question different बन जाता है, तो अगर आपके concept काफी strong है, तो आपके लिए किसी भी question को attempt करना आसान हो जाएगा, लेकिन अगर आपके concept ही weak है, तो आपके ल आप लोगों को करना है, अपने concept को strong करने में, और उसके बाद उसकी ज्यादा से ज्यादा practice करने में, जिससे की वो आपका, जो concept है, वो strong बना रहे, उससे related जो भी questions है, वो आप attempt कर लीजिए, कि जिससे paper में अगर वही, या उसी type के question आते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि किस तरह से हम लोगों ने पहले attempt किये थे, आपको एक थोड़ा सा experience भी उसका मिल जाएगा, mathematics में आपके 15 chapter हैं, और 15 chapter में ही आपके concept और formula गिवन है, आपको एक formula booklet बनानी चाहिए, जिसमें हर एक chapter से related concept और formula लिखे हुए हो, फिर उन्हीं concept और formula को आपको बार-बार revise करके याद करना है, उसका फाइदा क्या होगा, कि अगर आपको formula याद है, तो आपका concept is strong, और आपका chapter easily आप उसको attempt कर पाएंगे, किसी भी question को, आप कहीं traveling पे हैं, आप उसे अपने साथ ले जा सकते हैं, आप अपने parents से, अपने elder से कह सकते हैं, कि इन में से आप उसे formula सुनिये या वो भी आप से सुन सकते हैं, उनके पास एक छोटी सी booklet होगी, तो इस तरह से आप benefit ले सकते हैं उस चीज का, क्योंकि maths अगर strong बनानी है, तो formula जो हैं, वो आपको tips पे होने चाहिए, याद रखिए formula जो आपके 9th वाले हैं, वो आपकी tips पे होने चाहिए, और 9th से पहले वाली classes में जो भी आपने study किये हैं, चाहिए वो 8th में हो, 7th में हो, 6th में हो, वो भी आपकी tips में होने चाहिए, तो up to 9th classes जो भी formula हैं, वो आपकी tips पे होने चाहिए, क्योंकि जो question है, वो कोई unlimited questions हैं, उसमें आपको ज़रूरी नहीं हैं, कि 9th वाले में 8th का जो concept है, वो applicable नहीं होगा या 7th का applicable नहीं होगा, तो अगर वो strong है, तो आपके लिए 9th easy है, तो इसको आप benefit ले सकते हैं, एक छोटी सी formula booklet बनाने में, ज्यादा समय भी इसमें नहीं लगेगा, आप अगर थोड़ा थोड़ा time भी देंगे, तो 2 या 3 दिन में वो formula booklet easily बन जाएगी, तो उस भी doubts होंगे, उनको mention ही नहीं करते, टिक ही नहीं करते, और आगे बढ़ते जाते हैं, और कुछ time बाद, कुछ दिनों बाद, वो जो doubts हैं, वो इकठे होके 20, 30, 40 doubts हो जाते हैं, और जिसकी वज़े से आगे के जो question है, उनको भी उसको करने में problem आती है, तो आप कोशिश कीज कि जो भी doubts हैं, आप on the spot clear कीजिए, या same day clear कीजिए, लेकिन हर एक exercise में, उसके page पे ही, आप pencil से mention जरूर कर लिजिए, कि कौन-कौन से आपके doubt है, doubt question number आप लिख सकते हैं, और उसके बाद जैसे ही आपके doubt clear हुए, तो उसी question को आप, question number लिख हुए, को आप cross कर दीजिए, प एक साथ ही सारे doubt हम 30, 40, 50 doubt इकठे कर लेते हैं, और एक पार ही teacher से पूछ लेंगे, इतने doubt कोई भी teacher बताने के लिए available नहीं होगा, कि आप 50 question लेके जाएं, और वो doubt 50 के 50 को on the spot आपको बता सके, दूसरा यह होगा कि उसी doubt में, अगर उससे related जो भी question है, वो भी आपके doubt ही ब applicable होना था वो वाला part, आगे का question मेरा doubt नहीं बनता, तो कोशिश कीजिए कि आपके जो doubt है, उनको on the spot, यह same day ही आप clear कीजिए, और जो आपके doubt है, उनको mention जरूर कीजिए, कहीं नोट करके जरूर लिखिए, कि कहां पे आपके doubt है, और वो clear हुए या नहीं, इसका भी आपके पास indication होना चाहिए, अधिकतर इस students, अपनी book से chapter complete करने के बाद, next chapter की तरफ बढ़ जाते हैं, chapters पे chapters करते जाएंगे, लेकिन आगे बढ़ते जाएंगे, और पिछला वो भूलते हुए भी जाएंगे, पिछले chapters में क्या था वो उनको याद नहीं होगा, और कहां उन्होंने mistake की थी, वो भी उनको नहीं पता होगा, तो हर chapters के बाद, या कुछ time duration के बाद, weekly या after 10 days, अपने लिए एक chapter का test जरूर रखवाएं, आप फुद बना सकते हैं, अपने elder से बनवा सकते हैं, parent से बनवा सकते हैं, tuition teacher से बनवा सकते हैं, जरूरी है अपने आपको judge करना कि हम किस level तक हैं, अगर हम ये पता लगा सकें कि हम इस chapter को अच्छी तरह से कर पा रहे हैं, या इन questions में हमें attack करें हैं, problem आ रहे हैं, जितनी जल्दी आप इसको sort out करेंगे, उतनी ही जल्दी आपका improvement शुरू होगा, ये तो हुए starting के chapter wise की बात, जब आपका syllabus complete हो जाता है, final exam से पहल जितना भी syllabus है, उस syllabus का new pattern के according भी test series आपको attempt करनी चाहिए, market में अगर books available हैं, तो आप वहां से भी arrange कर सकते हैं, tuition से आप arrange कर सकते हैं, अपने लिए किसी elder से बनवा लिजी उतनी full syllabus का, लेकिन याद रखिए उसमें new pattern का syllabus होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप पुर मिले, यहां पे आप case study को आपने touch ही नहीं किया, वहां पे paper में आपको case study वाले questions मिले, तो new pattern के according, जो भी आपका नया syllabus है, उसको पूरे को ही आप काम में लेके एक अपने लिए test series arrange करवा सकते हैं, most of the tuition में इस तरह का होता है, कि वो arrange करते हैं, इस तरह से test series को जो काफी beneficial हो हैं, तो आप अपने लिए भी arrange करवा सकते हैं, आप अपने elder से, अपने parents से इस तरह का एक बनवा सकते हैं, कि हमारे लिए question paper आप बना दीजिए, आप उसको attempt कीजिए, प्रोपर उतने ही time में, उसको check करवाईए, जहां पे mistake है, उसको आप दुबारा से उस question को करिए, आप कि जो error हैं, उनको खतम कीजिए, जिससे आपका improvement हो सकते हैं, जब आप सही तरीके से exam की preparation कर लेंगे, तो उसके बाद second party start होता है, आपका examination के time में, जब आप examination room में हैं, तो जो आपने knowledge बनाई है, जो आपके पास knowledge है, जिस तरह का आपने तरीके से अपनी पढ़ाई की है, अपने practice की है, test arrange की है, उन सभी को अपने apply करना है अपने final paper में, क्योंकि आपको marks वहीं मिलने है, जैसा आप लोगों ने अपने answer sheet में लिखा होगा, answer sheet में जिस pattern के थूरू लिखा गया है, जिस method के थूरू लिखा गया है, उसके according ही आपको marks मिलने है, तो वहाँ पे आपक को ध्यान रखना होगा कि सबसे पहले आपने question को सही तरीके से पढ़ना है, उससे related ही answer आपको लिखना है, answer को सही तरीके से लिखना है, उसमें statement होना चाहिए, उसमें diagram होने चाहिए, कोई भी identity या formula apply किया है, वो आप mention करेंगे और proper unit होनी चाहिए, सही तरीके से examiner के सामने अगर आप अपने answer को present करेंगे, तो आपको फूरे ही marks मिलेंगे, अगर 4 marks का है तो 4 मिलेंगे, 3 का है तो 3 मिलेंगे, इस तरह से अगर आप count करेंगे, तो आपके 80 में से 80 और 100 में से 100 marks easily आ सकते हैं, ये कुछ बातें थी, कुछ points थे, जिसको आप implement करके, काफी अच्छा ही score कर सकते हैं, एक्जाम में, देखें, आपने बहुत सारे ऐसी बातें पहले भी सुन रखी होंगी, अपने teacher से सुनी होंगी, पिरेंट से सुनी होंगी, YouTube पे वीडियो भी काफी है, आपने देखी होंगी, आपको लगा हुआ कि सारी बातें तो मुझे पता है, फिर मेरे marks क्य से 100 नहीं आते, जरूर आपके marks आएंगे, सिर्फ आपका dedication चाहिए, honestly आपका implementation चाहिए, कि आप इन सभी strategy को, इन सभी points को proper way में follow कर रहे हैं, इतनी lengthy वीडियो को भी आपने इतना प्यार से सुना, उसके लिए आपका thanks, इस वीडियो को अपने friends के साथ जरूर share करें, comment section में बताईए कि आपको यी video कैसी लगी, और अब किस topic पर आप चाहते हैं कि हम आपके लिए video बनाएं, कहीं भी आपको doubt है, किसी भी तरह की problem है, तो आप हमें comment section में जरूर बताएं, फिर एक नई video के साथ बहुत ही जल्दी आप लोगों से जोड़ते हैं, thank you very much for watching this video.